हेलो एवरीवन, तो आज हम प्रोटीन से भरपूर स्प्राउटेड मूंग की चटपटी, स्पाइसी, जल्दी से तैयार हो जाने वाली और कम मसालों के साथ प्रेशर कुकर में सब्जी बनाएंगे। इस तरह से सब्जी बनाएंगे तो अलग से कोई दूसरी सब्जी या तो फिर दाल बनाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बहुत ही पसंद आएगी। सिंपल पर हेल्दी रेसिपी है, एक बार ज़रूर से ट्राई करिए, सबको बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। हरे मूंग की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर थ्री फोर्थ कप मूंग को रात भर पानी में भिगो दिया था। उसके बाद आठ से दस घंटे छलनी में छोड़ दिया था, जिससे ये अच्छे से स्प्राउट हो गए हैं। आप बिना स्प्राउट भी ये सब्जी को बना सकते हैं। अब हम प्रेशर कुकर को गर्म करने के लिए रख देंगे। इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून तेल। तेल गर्म होते ही सबसे पहले इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग और आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर और अब ये स्प्राउटेड मूंग को भी ऐड कर देंगे। दो कप पानी ऐड करेंगे, स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कुकर का ढक्कन बंद कर लेंगे और हाई फ्लेम पर एक विसल लगा देंगे। एक विसल में ये अच्छे से उबल जाते हैं। जब तक मूंग उबल रहे हैं तब तक इसके लिए मसाला रेडी कर लेते हैं। अब एक पैन लेंगे, उसमें तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाए, एक मीडियम साइज़ की प्याज को रफली चॉप्ड करके ऐड कर लेंगे और प्याज को तेल के अंदर हल्का गुलाबी कलर यानी कि क्रिस्पी हो जाए तब तक अच्छी तरह से पकाना है। मसाला करने के टाइम पर प्याज को खाली ट्रांसपेरेंट नहीं करना है, हमें उसे हल्की क्रिस्पी करनी है तो उसकी फ्लेवर सब्जी में आएगी और एकदम विलेज स्टाइल सब्जी रेडी होगी। तो प्याज हल्का सा क्रिस्पी हो गया है तो अब इसमें डालेंगे आठ से दस लहसुन की कलियाँ को छोटे टुकड़ों में काट कर डालेंगे। साथ में आधा इंच अदरक को भी छोटे टुकड़ों में काट कर डालेंगे। अदरक लहसुन में भी थोड़ा मॉइस्चर रहता है, इसलिए उसे थोड़ा कुक करेंगे तो उसका मॉइस्चर भी चला जाएगा और कच्चापन भी दूर हो जाएगा और सब्जी अच्छे से रेडी हो जाती है। साथ में ही हम एक टेबलस्पून साबुत धनिया और आधा टेबलस्पून जीरा डालेंगे, मिक्स कर लेंगे एक बार अच्छी तरह से और दो टेबलस्पून सूखा नारियल के टुकड़े को ऐड करेंगे। आपके पास फ्रेश कोकोनट रहा तो उसे भी ऐड कर सकते हो। नारियल को फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक मिनट के लिए अच्छी तरह से अरोमा आ जाए तब तक फ्राई कर लेंगे। लास्ट में ऐड करेंगे धनिया की पत्ती और एक से दो सेकंड के लिए उसे चला कर लेंगे। सारे मसाले एकदम अच्छी तरह से क्रिस्पी हो गए हैं तो गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और मसाले को ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। सभी मसाले ठंडे हो गए हैं तो ग्राइंडर जार में ऐड कर देंगे। ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करके बारीक पेस्ट तैयार करेंगे। तो पानी कम डालकर हमें इससे इस टाइप की बारीक पेस्ट रेडी कर ली है। मूंग की सब्जी में धनिया की पत्ती जितनी ज़्यादा यूज़ करोगे मसाला इतना ही अच्छा होगा। अब वही पैन यूज़ करेंगे, गरम करेंगे, इसमें डालेंगे दो बड़ी चम्मच तेल। तेल आप आपकी पसंदगी के हिसाब से कम या तो ज़्यादा ले सकते हैं। तेल हल्का फुल्का गर्म हो जाए सबसे पहले राई ऐड करेंगे।
राई फूटने लगे तब इसमें डालेंगे जीरा, आठ से दस मेथी के दाने डालेंगे, करी पत्ता डालेंगे और दो सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। तड़के को थोड़ा सा मिक्स कर ले और दो स्मॉल साइज़ के टमाटर को बारीक टुकड़ों में कट करके ऐड करेंगे। आप टमाटर को ग्रेट करके या तो फिर उसके प्योरे भी डाल सकते हैं। टमाटर को हमें थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और कलर चेंज हो जाए तब तक फ्राई करना है। अब इसमें डालेंगे हल्दी का पाउडर, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, धनिया जीरा का पाउडर डालेंगे और स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। ये सारी चीज़ों को तेल में टमाटर के साथ कुक करना है ताकि कलर भी अच्छा आए और साथ में फ्लेवर भी। तेल रिलीज़ होने लगा है तो ये पॉइंट पर हमने जो मसाला रेडी किया था वो डाल देंगे। ये मसाले को तड़के के साथ ही पकाएंगे जब तक तेल सेपरेट ना हो जाए। थोड़ा सा पानी भी ऐड कर रही हूँ। दो से तीन मिनट में ये अच्छी तरह से कुक हो जाएगा। तीन मिनट के बाद देखोगे तो ये मसालों में से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है और मसाले ने ऑयल भी सेपरेट कर दिया है। तो मसाला एकदम अच्छी तरह से कुक हो जाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे बॉईल किया हुआ मूंग। तो यहाँ पे प्रेशर कुकर ने भी एक विसल ले ली है, प्रेशर पूरा रिलीज हो गया है। तो ये देखिए मूंग अच्छे से उबल कर तैयार हो गए हैं, सॉफ्ट भी हो गए हैं। मसाले एकदम अच्छी तरह से कुक हो जाने के बाद हम ये बॉइल्ड मूंग उसके अंदर डाल देंगे। मसाले की कोटिंग पूरे मूंग पर हो जानी चाहिए। कई बार थोड़े मूंग है जो टेस्ट में फीके भी लगते हैं, इसीलिए अच्छी तरह से मिक्स कर ले तो ये अंदर तक मसाले मिक्स हो जाते हैं और सब्जी एकदम टेस्टी होती है। ऐसा कभी नहीं किया है तो एक बार ज़रूर से करें। दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से फ्राई कर ली है और अब थोड़ा सा गर्म पानी उसके अंदर डालेंगे। आपको कितना रसा चाहिए उस हिसाब से पानी ऐड करें और साथ में नमक भी यही पॉइंट पर चेक कर ले। कवर करके स्लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। चार मिनट के बाद सब्जी अच्छी तरह से उबाल ले रही है तो लास्ट में हल्का सा गरम मसाला डालेंगे, करीबन एक चौथाई चम्मच, ज़्यादा नहीं डालना है। और आधा टेबलस्पून नींबू का जूस ऐड करेंगे। धनिया की पत्ती से गार्निश करेंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो ये देखिए हमारी टेस्टी सब्जी तैयार हो गई है। तो इस तरह से कम मसालों में हेल्दी और टेस्टी स्प्राउटेड मूंग की सब्जी रेडी हो गई है। ठंडी होने के बाद उसका कलर और भी अच्छा लगेगा और हल्की गाढ़ी भी हो जाएगी। आप ज़रूर से ट्राई करना। आप इसे गरम-गरम रोटी के साथ सर्व करें, सबको बहुत ही पसंद आएगी। यदि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। जल्दी ही मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and stay healthy.